So hello friends, welcome to Gaurav economic classes. आज हम लोग पढ़ेंगे fixed exchange rate के बारे में। fixed exchange rate में क्या होता है? fixed exchange rate में नॉर्मली हमारा जो भी एक्सचेंज रेट होता है, जैसे हम लोगों ने अभी पढ़ा था one dollar is equal to sixty, पिछले लेक्चर में पढ़ा था one dollar is equal to seventy. आज के टाइम आप लोग देखते होंगे डॉलर का rate seventy rupees, seventy rupees देने में एक डॉलर हमें मिलेगा। तो ये आज के टाइम जो एक्सचेंज रेट है, मतलब कि आज आज के टाइम जो डॉलर के बदले हमें रुपए, रुपए के बदले डॉलर देना पड़ता है, वो आज के टाइम मार्केट फोर्सेस डिसाइड करते हैं। कौन डिसाइड करता है? मार्केट फोर्सेस डिसाइड करते हैं। बट जो हमारा क्या कहते हैं कि 1990 के पहले हमारा fixed exchange rate चलता था। fixed exchange rate मतलब कि उस टाइम हमारा जो एक्सचेंज रेट था वो डिसाइड कौन करती थी? गवर्नमेंट करती थी। आज के टाइम हमारा एक्सचेंज रेट कौन डिसाइड करता है? मार्केट फोर्सेस करता है। बट 1990 के पहले हमारा जो एक्सचेंज रेट था इंडिया में कौन डिसाइड करती थी? गवर्नमेंट डिसाइड करती थी। मतलब गवर्नमेंट बोल देती थी कि एक डॉलर फिफ्टी रुपीज़ के बराबर हो गया, एक डॉलर टेन रुपीज़ के बराबर होगा। मतलब मार्केट फोर्सेस का कोई भी रोल नहीं होता था, ठीक है। तो fixed exchange rate मतलब ही यही होता है कि यहाँ पर एक्सचेंज रेट जो है वो कौन डिसाइड करेगा? वो गवर्नमेंट डिसाइड करती थी, ठीक है। और गवर्नमेंट कुछ भी एक्सचेंज रेट रख सकती है, वो इक्विलिब्रियम से ज़्यादा भी हो सकता है और इक्विलिब्रियम से कम भी हो सकता है, ठीक है। अब जैसे यहाँ लिखा भी है, the government may set it level may set it as a level higher और lower than the equilibrium exchange rate. मतलब कि गवर्नमेंट जो है वो एक्सचेंज रेट ये जो ये इक्विलिब्रियम है इसके ऊपर भी सेट कर सकती थी और इसके नीचे भी सेट कर सकती थी। अभी हम लोग दोनों चीज़ें समझेंगे, ठीक है। अब हम सब दो चीज़ें हमेशा ध्यान रखिए। देखिए फ्लेक्सिबल में हम लोगों ने पढ़ा था क्या? डेप्रीशिएशन और एप्रीसिएशन पढ़ा था, ठीक है। मतलब डेप्रीशिएशन मतलब क्या होता था फ्लेक्सिबल में? जब हमारी करेंसी की वैल्यू, जब हमारी जो हमारी डोमेस्टिक करेंसी है उसकी वैल्यू कम हो जाती थी, उसको हम डेप्रीशिएशन बोलते थे फ्लेक्सिबल में। और एप्रीसिएशन किसको बोलते थे? जब हमारी करेंसी की वैल्यू बढ़ जाती थी फॉरेन करेंसी के कंपैरिजन में, ठीक है। डेप्रीशिएशन का मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे मान लीजिए हमारा एक डॉलर, सबसे पहले एक डॉलर था फिफ्टी रुपीज़ का था, मान लीजिए एक डॉलर फिफ्टी रुपीज़ का था, और अब due to market forces, due to किसी भी रीज़न की वजह से, रीजंस मैंने आपको बताए थे, किसी भी रीजंस की वजह से एक डॉलर सिक्सटी रुपीज़ का हो गया। तो ये क्या हो गया, हमारी करेंसी में डेप्रीशिएशन हो गया कि अब हमें ज़्यादा रुपए देने पड़ेंगे एक डॉलर के लिए, तो हमारी करेंसी की वैल्यू क्या हो गई, कम हो गई ना। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डेप्रीशिएशन बोलते हैं, ठीक है। और एप्रीसिएशन किसको बोलेंगे, जब मान लीजिए पहले एक डॉलर था चालीस रुपये का और अब एक डॉलर हो गया तीस रुपये का, तो ड्यू टू मार्केट फोर्सेस एक डॉलर हमारा तीस रुपये का हो गया, तो हमारी करेंसी की वैल्यू बढ़ गई ना, तो इसको हम क्या बोलेंगे, एप्रीसिएशन बोलेंगे। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। अब हम लोग यहाँ समझेंगे devaluation. devaluation devaluation मतलब भी होता है कि हमारी करेंसी की वैल्यू कम हो जाना और एक होता है revaluation. revaluation मतलब होता है हमारी करेंसी की वैल्यू बढ़ जाना, ठीक है। बट यहाँ पे करेंसी की वैल्यू कम होना ज़्यादा होना वो डिपेंड करेगा गवर्नमेंट के ऊपर, गवर्नमेंट के एक्शन के ऊपर। और वहाँ पे डिपेंड करता था डेप्रिसिएशन एप्रिसिएशन होना मार्केट फोर्सेस के ऊपर, क्योंकि वो फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट था, ठीक है। तो अब हम लोग सबसे पहला केस पढ़ेंगे कि when exchange rate is set higher than the equilibrium exchange rate, मतलब कि devaluation हम समझेंगे, ठीक है। समझते हैं, चलिए देखिए एक बात देखिए, जैसे मान लीजिए मार्केट में पहले हमने बनाया, जैसे मान लीजिए ये बनाया मार्केट में, पहले मैंने एक्स और वाई एक्सिस बनाया, पहले मैंने डायग्राम बनाया, एक्स एक्सिस में मैंने supply and demand of foreign currency ले लिया, supply and demand for foreign currency, ये आपको हर डायग्राम में लेना है। और यहाँ मैंने ले लिया रेट ऑफ एक्सचेंज, ठीक है। अब मान लीजिए सबसे पहले हमने ये बनाया डिमांड फॉर फॉरेन करेंसी और ये बनाया मैंने सप्लाई ऑफ फॉरेन करेंसी। मेरा डॉलर का रेट चल रहा था फिफ्टी डॉलर, फिफ्टी रुपीज़ का वन डॉलर चल रहा था, मतलब इक्विलिब्रियम में फिफ्टी रुपीज़ का वन डॉलर चल रहा था, ठीक है, अच्छी बात है। अब क्या हुआ, गवर्नमेंट ने devaluation कर दिया, मतलब गवर्नमेंट ने जानबूझ के क्या करा, हमारी जो डोमेस्टिक करेंसी रुपए की वैल्यू कम कर दी। अब जब रुपए की वैल्यू कम करेगी गवर्नमेंट तो कैसे कम करेगी भाई, एक्सचेंज रेट ज़्यादा सेट कर देगी। क्या करेगी, एक्सचेंज रेट ज़्यादा सेट कर देगी, जो आर से आर वन एक्सचेंज रेट कर देगी। क्यों कर देगी, क्योंकि उससे हमारी वैल्यू को, हमारी करेंसी की वैल्यू क्या करना है, कम करना है। क्यों करना है अभी मैं बताऊंगा आपको, पहले ये समझिए कि गवर्नमेंट ने क्या करा कि हमारी करेंसी की वैल्यू कम कर दी, ठीक है, devaluation कर दिया। देखिए यहाँ पचास रुपये का एक डॉलर था और गवर्नमेंट को अगर devaluation करना है तो क्या करेगी, एक्सचेंज रेट ऊपर सेट कर देगी। तो ऊपर सेट करने से क्या हुआ, सिक्सटी रुपीज़ का वन डॉलर हो गया। तो पहले हमें पचास रुपये एक डॉलर के देने पड़ रहे थे, अब हमें सिक्सटी रुपीज़ एक डॉलर के देने पड़ रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ, अब हमें ज़्यादा रुपये देने पड़ रहे हैं ना एक डॉलर के लिए, तो हमारी करेंसी की वैल्यू कम हो गई ना, ठीक है। तो कम, जब भी हम devaluation करते हैं तो हमेशा ध्यान रखिएगा, जब भी devaluation होता है तो एक्सचेंज रेट जो होता है इक्विलिब्रियम से ऊपर सेट करा जाता है। एक्सचेंज रेट जो होता है वो इक्विलिब्रियम से ऊपर सेट करा जाता है। अभी मैं बताऊंगा, अभी मैं बताऊंगा devaluation गवर्नमेंट क्यों करती है, devaluation टाइम क्या होता है वो मैं अभी बता रहा हूँ। devaluation टाइम हमेशा ध्यान रखिएगा, जो रेट ऑफ एक्सचेंज होता है, जो एक्सचेंज रेट है वो इक्विलिब्रियम से, इक्विलिब्रियम से ऊपर सेट करा जाता है, क्या कि higher than the equilibrium exchange rate. समझ जाइएगा कि जब भी गवर्नमेंट इक्विलिब्रियम से ऊपर रेट ऑफ एक्सचेंज सेट करती है तो इसका मतलब क्या है, devaluation कर रही है, ठीक है, ठीक है। अब मान लीजिए गवर्नमेंट ने devaluation कर दिया, गवर्नमेंट devaluation कर दी, आर वन हमारा devaluation का रेट, मतलब जो नया रेट होगा वो आर वन होगा। तो आप देख रहे होंगे कि आर वन जब हमारा रेट हो एक्सचेंज हो गया तो सिक्सटी रुपीज़ का जब वन डॉलर हो गया तो क्या हुआ, मार्केट में डॉलर की सप्लाई बढ़ गई और डॉलर की डिमांड कम रह गई। देखिए डॉलर की सप्लाई बढ़ गई यहाँ है और डॉलर की डिमांड यहाँ हो रही है, ठीक है ना। समझिएगा ध्यान से भाई, जैसे ही गवर्नमेंट ने devaluation करा, मतलब कि हमारी करेंसी की वैल्यू कम कर दी और डॉलर की डॉलर की वैल्यू बढ़ गई, तो सिंपल सी बात क्या है कि अब इंडियन मार्केट में डॉलर महँगा हो जाएगा कि नहीं महँगा हो जाएगा। सिंपल सही बात है कि पहले पचास रुपये एक डॉलर था और devaluation करने के बाद क्या हुआ, सिक्सटी रुपीज़ का एक डॉलर हो गया, तो इंडिया में डॉलर महँगा हो गया, ठीक है। तो इंडिया में डॉलर कॉस्टली हो गया, तो क्या हुआ, जो भी डॉलर की इंडिया में सप्लाई कर रहा था वो तो ज़्यादा कर रहा है सप्लाई, बट इंडिया में डॉलर की डिमांड क्या हो रही, कम हो रही है, ठीक है ना। तो आप तो आपको तो पता ही है जब रेट ऑफ एक्सचेंज ज़्यादा होता है तो सप्लाई भी ज़्यादा होने लगती है और डिमांड कम हो जाती है, ठीक है ना। तो वही यहाँ भी हो रहा है, जब रेट ऑफ एक्सचेंज क्या हुआ है, ज़्यादा हुआ है, तो देखिए सप्लाई यहाँ है और डिमांड यहाँ है, तो एक्सेस सप्लाई होने लगी। क्या एक्सेस सप्लाई होने लगी किसकी, of foreign currency. Foreign currency की क्या होने लगी, एक्सेस सप्लाई होने लगी। अब देखिए गवर्नमेंट के devaluation करने से क्या हुआ, जो डॉलर था उसकी बहुत ज़्यादा सप्लाई होने लगी इंडियन मार्केट में, ठीक है ना। क्यों होने लगी, क्योंकि भाई डॉलर कॉस्टली हो गया और डॉलर कॉस्टली हो गया, इस वजह से जो डॉलर की सप्लाई करना चाह रहे थे वो लोग, वो ज़्यादा सप्लाई करने लगे ताकि उनको प्रॉफिट अर्न कर, कर, कर सकें, ठीक है, ठीक है। अब इसका इम्प्लीकेशन क्या होगा समझते हैं। देखिए अब किसी भी जैसे सबसे पहले समझिएगा गवर्नमेंट ने devaluation करा, जब गवर्नमेंट ने devaluation करा तो उससे हुआ ये कि गवर्नमेंट ने जैसे ही devaluation करा तो उससे ये हुआ कि मार्केट में डॉलर की सप्लाई बढ़ गई, ठीक है, क्योंकि डॉलर कॉस्टली हो गया और जो चीज़ कॉस्टली हो जाती है उसकी नॉर्मल सी बात है कि सप्लाई भी बढ़ जाती है, ठीक है। वो अलग बात है कोई इससे परचेज नहीं करेगा बट सप्लाई उसकी बढ़ गई। एक्सेस सप्लाई कितनी हो गई, इतनी, कितनी हो गई, P Q, P Q portion हमारी एक्सेस सप्लाई हो गई। अब बताइए क्या होगा, अब जैसे ही गवर्नमेंट devaluation करेगी फॉरेन करेंसी की, क्या होगा, इंडियन मार्केट में सप्लाई बढ़ जाएगी और डिमांड कम रहेगी। अब मैंने आपको बताया था जब भी किसी चीज़ की सप्लाई बढ़ जाती है और डिमांड क्या होती है, कम होती है, तो फिर से क्या होगा, रेट ऑफ एक्सचेंज क्या होगा, गिर जाएगा, आर में आ जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई मार्केट में डॉलर की क्या हो रही, सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड कम हो रही है, तो क्या होगा, मार्केट में डॉलर की सप्लाई ज़्यादा डिमांड कम है, तो क्या होगा, रेट ऑफ एक्सचेंज हमारा फॉल हो जाएगा। और रेट ऑफ एक्सचेंज जैसे ही फॉल होके आर वन से आर आएगा तो जितनी भी एक्सेस सप्लाई थी डॉलर की वो गवर्नमेंट परचेज कर लेगी। कौन परचेज कर लेगा, गवर्नमेंट परचेज कर लेगी। गवर्नमेंट वो फिफ्टी रुपीज़ के वन डॉलर में परचेज कर लेगी जितनी भी मार्केट में एक्सेस सप्लाई थी, ठीक है ना। तो इसलिए गवर्नमेंट एक्सेस सप्लाई ये devaluation करती है ताकि उसका फॉरेन करेंसी का स्टॉक बढ़ सके, फॉरेन करेंसी का जो रिजर्व मेंटेन करके रखती है गवर्नमेंट वो बढ़ सके। इसलिए devaluation करती है गवर्नमेंट ताकि उसकी कंट्री के एक्सपोर्ट्स बढ़ सकें।
ठीक है भाई, एक सिंपल सी बात बताइए कि जब पचास रुपये एक डॉलर था, फिर सिक्सटी रुपीज़ का एक डॉलर गवर्नमेंट ने devaluation कर दिया, तो इससे क्या होगा? इससे ये होगा ना कि भाई जो बाहर के बंदे हैं उनको लगेगा कि अब हम एक डॉलर में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें खरीद सकते हैं। ठीक है, तो devaluation जब भी होता है हमारी करेंसी का, devaluation बोल दीजिए या डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन के टाइम भी हमारे एक्सपोर्ट्स बढ़ते हैं और devaluation के टाइम भी एक्सपोर्ट बढ़ते हैं, क्योंकि दोनों का मतलब ही होता है कि अ, हमारी करेंसी की वैल्यू फॉल होना। devaluation हमारा होता है फिक्स्ड गवर्नमेंट की वजह से और डेप्रीशिएशन जो होता है वो मार्केट फोर्सेस की वजह से होता है। तो मैंने अभी वही आपको बताया कि सबसे पहले इसके इम्प्लीकेशन में भी वही है जो मैं अभी ये समझा, ये जो लिखा हुआ है ये सारा, ये सारा वही है। ठीक है, डेलिबरेटली मतलब जो गवर्नमेंट जानबूझ के यहाँ रेट ऑफ एक्सचेंज सेट करती है, रेट ऑफ एक्सचेंज को ऊपर नीचे सेट करती है। डेप्रीशिएशन और devaluation फ़र्क क्या है? डेप्रीशिएशन और devaluation ये डिफरेंस है। डेप्रीशिएशन होता है ड्यू टू मार्केट फोर्सेस और devaluation होता है गवर्नमेंट की वजह से। गवर्नमेंट जब डेलिबरेटली जानबूझ के government rate of exchange set करती है। ठीक है, implication of devaluation क्या है? implication of devaluation अभी मैं बताता हूँ। ये देखिए, devaluation की वजह से देखिए excess supply of foreign currency हो रही कि नहीं हो रही है। ठीक है भाई, एक बात बताइए, देखिए गवर्नमेंट ने क्या करा, devaluation करा। गवर्नमेंट ने पचास रुपये एक डॉलर था, अब साठ रुपये एक डॉलर कर दिया। तो साठ रुपये का एक डॉलर करने से क्या हुआ, साठ रुपये का एक डॉलर करने से ये हुआ कि इंडियन मार्केट में डॉलर की सप्लाई बढ़ गई। मैंने आपको अभी बताया था डॉलर की सप्लाई बढ़ गई, कितनी बढ़ गई, पी क्यू हमारी डॉलर की सप्लाई बढ़ गई। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ क्या लिखा है देखिए, in figure eight excess supply, excess supply P Q हुई थी कि नहीं हुई थी, मैंने अभी आपको बताया ऊपर। तो this would lead to a fall in exchange rate. अब देखिए एक बार बताइए, मार्केट में क्या हुआ, मार्केट में डॉलर की सप्लाई बढ़ गई और डॉलर की डिमांड कम रह गई। तो अब इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा मार्केट में, इसका इम्पैक्ट ये पड़ेगा कि मार्केट में जब डॉलर की सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड कम है, तो रेट ऑफ एक्सचेंज क्या हो जाएगा, फॉल हो जाएगा तुरंत। रेट ऑफ एक्सचेंज क्या हो जाएगा, तुरंत गिर जाएगा, क्योंकि डॉलर की ज़्यादा सप्लाई है और कोई डिमांड कर नहीं रहा है डॉलर, तो क्या होगा, रेट ऑफ एक्सचेंज तुरंत फॉल हो जाएगा। और रेट ऑफ एक्सचेंज जैसे ही फॉल होगा, देखिए यहाँ लिखा भी है, in which such situation the purpose of devaluation would be lost. भाई एक बात बताइए कि जैसे ही जैसे ही क्या कहते हैं कि गवर्नमेंट ने devaluation करा, मतलब कि एक डॉलर पचास रुपए का था और एक डॉलर अब कितने का हो गया, एक डॉलर साठ रुपए का हो गया। ठीक है, एक डॉलर जैसे ही गवर्नमेंट ने साठ रुपए का करा, वैसे ही क्या हुआ, फॉरेन करेंसी की सप्लाई बढ़ गई इंडियन मार्केट में, फॉरेन करेंसी की सप्लाई बढ़ गई इंडियन मार्केट में, और फॉरेन करेंसी की सप्लाई बढ़ गई, इससे क्या हुआ, फॉरेन करेंसी की सप्लाई बढ़ गई और फॉरेन करेंसी के लोग डिमांड कम कर रहे थे, तो इससे ये होगा कि जो मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट, जो मार्केट में रेट ऑफ एक्सचेंज है वो क्या होगा, वो फिर से पचास रुपये का आ जाएगा, वो फिर से पचास रुपये का आ जाएगा, ठीक है। क्यों आ जाएगा? क्योंकि मार्केट में एक्सेस सप्लाई थी और डिमांड कम हो रही थी, कोई खरीद रहा नहीं है, सप्लाई ज़्यादा है, तो रेट ऑफ एक्सचेंज फिर से पचास रुपये का एक डॉलर आ जाएगा। तो जो गवर्नमेंट ने devaluation करा था उसका मतलब क्या हो जाएगा, लॉस्ट हो जाएगा, वुड बी लॉस्ट। भाई गवर्नमेंट devaluation करा था कि एक डॉलर साठ रुपये का रहेगा और फिर से एक डॉलर पचास में आ गया। क्यों आ गया? क्योंकि सप्लाई ज़्यादा हो गई डॉलर की और डिमांड कम हो गई। जिस चीज़ की सप्लाई ज़्यादा होती है, डिमांड कम होती है, तो उसकी प्राइसेस भी तो गिर जाते हैं। भाई सिंपल सी बात है कि डॉलर की अगर सप्लाई ज़्यादा है इंडियन मार्केट में और उसकी डिमांड कम हो रही है तो उसका क्या होगा, उसके जो प्राइस होंगे वो गिर जाएंगे ना। तो it therefore become essential for the government to absorb excess supply. तो इस केस में क्या करती है गवर्नमेंट कि जितनी भी एक्सेस सप्लाई होती है, जितनी भी एक्सेस सप्लाई होती है, ये जितनी भी एक्सेस सप्लाई होती है तो वो गवर्नमेंट क्या करती है, खुद परचेस करती है, ताकि वे फिर से आर ना हो, आर रेट ऑफ एक्सचेंज ना हो, ठीक है ना। इस केस में क्या होता है कि भाई गवर्नमेंट, भाई गवर्नमेंट ने एक डॉलर साठ, साठ रुपये का करा है, तो एक डॉलर साठ रुपये का करा है और उसकी वजह से क्या हुआ, मार्केट में एक्सेस सप्लाई हो गई डॉलर की और डिमांड कम हो रही है, तो क्या होगा, फिर से रेट ऑफ एक्सचेंज पचास रुपये का एक डॉलर हो सकता है ना, हो, हो सकता है कि नहीं हो सकता है। तो इसलिए गवर्नमेंट क्या करेगी, जितनी भी एक्सेस सप्लाई है डॉलर की, एक्सेस सप्लाई है डॉलर की, वो खुद परचेस कर लेगी, वो खुद परचेस कर लेगी ताकि हमारा रेट ऑफ एक्सचेंज एक डॉलर साठ ही रुपये का रहे, एक डॉलर साठ रुपये का रहे, ठीक है। तो इसलिए गवर्नमेंट क्या करेगी, जितनी भी एक्सेस सप्लाई है वो खुद परचेस कर लेगी। तो वही यहाँ लिखा है कि it therefore become essential for the government to absorb the excess supply by way of its own purchase of the foreign currency in the Indian international money market. तो सिंपल सी बात है कि जब हमारा गवर्नमेंट devaluation करती है तो उसकी वजह से फॉरेन करेंसी की सप्लाई बढ़ जाती है और फॉरेन करेंसी की जो एक्सेस सप्लाई होती है गवर्नमेंट devaluation का पर्पस मेंटेन करने के लिए कि devaluation का पर्पस लॉस ना हो, फालतू फिर से एक्सचेंज रेट कम ना हो जाए, इस वजह से गवर्नमेंट क्या करती है, फिर से हमारा जो जितनी भी एक्सेस सप्लाई होती है मार्केट में उसको खुद परचेस कर लेती है। तो accordingly the government reserve of forex must rise. तो इससे क्या होगा, गवर्नमेंट का रिजर्व बढ़ जाएगा, ठीक है, और गवर्नमेंट का रिजर्व बढ़ जाएगा, ठीक है, अच्छी बात है, गवर्नमेंट का रिजर्व बढ़ जाएगा। और गवर्नमेंट खुद नहीं खरीदती, गवर्नमेंट के बिहाफ में आरबीआई सेल एंड परचेज करती है फॉरेन करेंसी का इंटरनेशनल मनी मार्केट में। तो मैंने आपको फिर से मैं बता देता हूँ कि गवर्नमेंट सबसे पहले क्या करा, गवर्नमेंट ने devaluation करा, गवर्नमेंट devaluation करा मतलब कि आर से आर वन गई गवर्नमेंट, are से आर वन जैसे ही गवर्नमेंट गई devaluation करा तो इससे क्या हुआ, फॉरेन करेंसी की सप्लाई बढ़ गई और फॉरेन करेंसी की डिमांड इंडियन मार्केट में कम ही रही।
भाई कोई डिमांड ही नहीं करेगा जब कम, जब डॉलर इतना कॉस्टली और सप्लाई ज़्यादा है, तो गवर्नमेंट क्या करेगी कि अब एक गवर्नमेंट के सामने एक दिक्कत आ जाएगी कि अगर वो क्या कहते हैं मार्केट के भरोसे छोड़ देगी कि भाई साठ रुपये का एक डॉलर है और इस केस में एक्सेस सप्लाई हो गई डॉलर की और डिमांड कम है, तो फिर से हमारा पचास रुपये का एक डॉलर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि डॉलर की सप्लाई ज़्यादा है और डॉलर की डिमांड कम है। तो अब गवर्नमेंट क्या करेगी, जितनी भी एक्सेस सप्लाई है वो खुद परचेस कर लेगी ताकि रेट ऑफ एक्सचेंज फॉल ना हो। रेट ऑफ एक्सचेंज फॉल हो जाएगा तो devaluation का मतलब ही खत्म हो जाएगा। devaluation तो उसने जानबूझ के हमारी करेंसी वैल्यू को गिराने की कोशिश करी थी ना, तो devaluation ताकि मेंटेन रहे तो इसलिए गवर्नमेंट क्या करेगी, जितनी भी एक्सेस सप्लाई है वो खुद परचेस कर लेगी। और एक्सेस सप्लाई परचेस करने से क्या होगा, गवर्नमेंट का फॉरेन करेंसी का स्टॉक बढ़ेगा। devaluation दो पर्पस के लिए करा जाता है, या तो आप बोल दीजिए कि devaluation हमारा एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के लिए करा जाता है ताकि हमारी कंट्री का एक्सपोर्ट्स बढ़े, और devaluation इसलिए भी करती है गवर्नमेंट ताकि उसका फॉरेन करेंसी का स्टॉक बढ़े, ठीक है ना। उसके हम लोगों ने इम्प्लीकेशन देखे ही थे, ठीक है। तो इस चीज़ को आप बहुत ध्यान से याद रखना है आपको, ठीक है ना। तो thank you very much, keep watching Gaurav economic classes.